आपको आश्चर्य होना चाहिए इस पंछी को देख करके। ये पंछी का जो चोंच होता है उसको सू SHOE BILL BIRD कहते हैं। शू जूते के आकार का होता है और इसकी ताकत इतनी ज़्यादा होती है कि ये पंछी क्रोकोडाइल के चमड़े को भी छेद सकता है। वैज्ञानिकों का मानना है कि ये पंछी डायनासोर स्पीसीज का है। डायनासोर तो चले गए, ये भी पंछी बहुत ज़्यादा मात्रा में वर्ल्ड में नहीं है। अफ्रीकन कंट्रीज़ में ये पंछी मिलता है। जिस पंछी की क्षमता है कि हार्ड इसकी चोंच से ये क्रोकोडाइल हाइनास तक का मर्डर कर सकता है, किल कर सकता है। इसलिए इसको SHOE BILL BIRD कहते हैं। आप इसको पहचानिए और इसके बारे में रिसर्च कीजिए, क्योंकि जो बातें मैं आपको बता रहा हूँ वाकई रिसर्च के काबिल है। और रिसर्च करके मैं कह रहा हूँ कि डायनासोर प्रजाति का ये <coughs> पंछी अपने आप में अद्वितीय है। इसको साउथ अफ्रीका के फॉरेस्ट्स में देखा गया है। हालांकि ये भी पंछी अब विलुप्ति के कगार पे है, लेकिन अभी मिल रहा है। इसकी संख्या घट रही है और वैज्ञानिकों ने इसका नाम दिया है SHOE BILL BIRD. अगर आपको कहीं दिख जाए तो इससे भागने की ही ज़रूरत है, क्योंकि दैत्याकार ये पंछी छः फीट पाँच फीट ऊंचा होता है। <coughs> इसको कोई पंछी तो मार नहीं सकता है। और ये फॉक्स वुल्फ्स तक को मारने की क्षमता रखता है। इसकी चोंच की ताकत इतनी ज़्यादा है कि एक बार इसकी चोंच की गिरफ्त में आ जाने के बाद जान बचाना किसी भी पंछी के लिए, जानवर के लिए मुश्किल होता है। कृपया आप मेरे ला।